400 साल तक बर्फ के अंदर दबा एक मंदिर, जिस पर बड़ी सी बड़ी बर्फ की चट्टानें आके गिरती रही, फिर भी इस मंदिर को कोई हानि नहीं पहुंची। और फिर कई साल बाद जब बर्फ पिघलने लगी तब ये मंदिर सामने आया और साइंटिस्ट और जियोलॉजिस्ट इसे सही सलामत देखकर दंग रह गए। एक ऐसा मंदिर जिसके दर्शन करने पर माना जाता है कि मोक्ष के सभी रास्ते खुल जाते हैं, क्योंकि महाभारत के अंत में शिव जी ने स्वयं यहाँ प्रकट होकर पांडवों को स्वर्ग का रास्ता दिखाया था। यह है शिव जी के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक माने जाने वाला हिमालय की चोटियों के बीच बसा श्री केदारनाथ मंदिर। जय श्री केदार। उत्तराखंड में रुद्रप्रयाग नाम का एक छोटा सा शहर है जो खूबसूरत वादियों से सजा हुआ है और इन्हीं खूबसूरत वादियों में बसा है शिव जी के सम्मान में बना बाबा केदारनाथ मंदिर। इस विशाल मंदिर को हिंदुस्तान के सबसे पुराने धार्मिक स्थानों में से एक माना जाता है। केदारनाथ मंदिर का सबसे पहला वर्णन 7वीं सदी में लिखे गए स्कंद पुराण में किया गया था और ये इस बात को दर्शाता है कि ये मंदिर कितना पुराना है। समुद्र के तट से 3584 मीटर ऊपर बसा ये मंदिर एक 6 फीट के ऊंचे पत्थर के प्लेटफॉर्म पे बना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले शिव जी के वाहन नंदी जी की पत्थर से बनी हुई एक सुंदर सी मूर्ति दिखाई देगी। नंदी महाराज के ठीक सामने है मंदिर का मुख्य भाग, जिसमें एक बड़ा सा मंडप बनाया गया है, जिसके बीचों बीच है मंदिर का गर्भगृह, जिसमें बसा हुआ है एक पिरामिड शेप का शिवलिंग। और ऐसा शिवलिंग आपको कहीं देखने को नहीं मिलता। बर्फीले पहाड़ों के बीच बसे इस मंदिर से कई हैरान कर देने वाली बातें जुड़ी हुई हैं। कहा जाता है कि इस मंदिर को पांडवों ने बनाया था। मान्यता के अनुसार महाभारत के युद्ध में अपने गुरु और अपने भाइयों का वध करने के बाद पांडव खुद को अपराधी मानने लगे थे, पापी मानने लगे थे। और फिर युद्ध के बाद उन्होंने कई वर्षों तक हस्तिनापुर पर राज किया। पर जब इतने समय बीत जाने के बावजूद उनके मन को शांति नहीं मिली तो वो अपनी समस्या का समाधान ढूंढने के लिए ऋषि वेद व्यास के पास जा पहुंचे। और फिर वेद व्यास जी ने उनसे कहा कि अपने पापों से मुक्ति पाने के लिए उन्हें शिव जी के शरण में जाना होगा। इसके बाद पांडवों ने अभिमन्यु के पुत्र परीक्षित को सारा राज्य सौंप दिया और द्रौपदी के साथ शिव जी की खोज में काशी चले गए। लेकिन जब काशी में भी उन्हें भगवान शिव के दर्शन नहीं मिले तो उन्होंने काशी छोड़ दी और यहाँ से वहाँ भटकने लगे। पांडव जहाँ भी शिवजी को ढूंढते हुए पहुंचते, शिवजी वहां से कहीं और चले जाते। आखिरकार शिवजी उत्तराखंड के गुप्त काशी में जाकर बस गए। अब लोकल्स का मानना यह है कि जब पांडव उन्हें ढूंढते हुए वहां पहुंचे तो उनसे छुपने के लिए शिवजी ने नंदी बैल का रूप धारण कर लिया और वो गाय के झुंड में छिप गए। और फिर काफी समय तक पांडव उन्हें ढूंढते रहे। आखिरकार भीम ने उन्हें स्पॉट कर लिया, उन्हें पहचान लिया और फिर पांडव को अपनी तरफ आते देख नंदी रूप में खड़े शिवजी धरती में समाने लगे और उन्हें रोकने के लिए भीम ने उनके पीठ के एक हिस्से को पकड़ लिया और वही हिस्सा धरती से बाहर रह गया।
वो हिस्सा एक पिरामिड शेप के शिवलिंग में बदल गया और आज बाबा केदारनाथ मंदिर में हम इसी शिवलिंग की पूजा करते हैं। पांडवों की निष्ठा देखकर भगवान शिवजी प्रसन्न हुए और उनके सामने प्रकट हुए। उन्होंने पांडवों को माफ कर दिया और स्वर्ग प्राप्ति का रास्ता भी बताया। इसके बाद पांडवों ने शिवजी का धन्यवाद किया और जिस जगह पर शिवलिंग प्रकट हुआ था वहां उनके सम्मान में एक मंदिर बनाया, जिसे हम आज बाबा केदारनाथ मंदिर के नाम से जानते हैं। कहते हैं कि जब शिवजी का बैल रूप धरती में समाया था तब उस बैल का मुख रुद्रनाथ में, जटा कल्पेश्वर में, भुजाएं तुंगनाथ में और नाभि मदमहेश्वर में प्रकट हुई थी और इसीलिए kedarnath के साथ इन चार स्थानों को मिलाकर पंच केदार कहा जाता है। वैसे kedarnath मंदिर के ओरिजिन से और भी कई सारी कहानियां जुड़ी हुई हैं। कहा जाता है कि जो मंदिर हम आज देखते हैं वो 8वीं सदी में आदि शंकराचार्य ने बनाया था। पर आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने जब इस मंदिर के पत्थरों की जांच की तब पता चला कि इनका टाइमलाइन महाभारत के पीरियड से मैच करता है। बाबा केदारनाथ मंदिर को एक डिजास्टर प्रूफ जगह माना जाता है। 13वीं सदी से 17वीं सदी के बीच एक ऐसा समय आया था जब ऊंचाई पर बसे कई माउंटेन रेंजेस और उनके सराउंडिंग एरियाज पूरी तरीके से बर्फ से ढक गए थे और फिर बर्फ के बड़े बड़े पत्थर और चट्टानें यहाँ गिरती रहती थी और इस वजह से इन एरियाज में काफ़ी नुकसान भी होता था। जब ये बड़ी बड़ी चट्टानें घरों और इमारतों पर गिरती तो वो जगह पर ढेर हो जाते। इस पीरियड को मिनी आइस एज भी कहा जाता है और लगभग 400 साल तक चले इस मिनी आइस एज ने कई सारी इमारतों को ढेर कर दिया था। पर जब ये पीरियड खत्म हुआ तब सामने आया कई हजारों साल पुराना kedarnath मंदिर, जो आज भी उतनी ही मजबूती से खड़ा है। Wadia Institute of Himalayan Geology के रिटायर्ड प्रोफेसर रविंद्र कुमार चौधरी ने इस मंदिर की दीवारों को स्टडी किया और उन्हें दीवारों पर कुछ येलो लाइंस दिखाई दी जो बता रही थी कि बर्फ की कई सारे चट्टानें आके इस मंदिर पर टकराई थी। पर कमाल की बात है कि वो इस मंदिर का कुछ बिगाड़ नहीं पाई। तो इस स्टडी से यह भी साबित होता है कि kedarnath मंदिर 400 साल तक बर्फ के नीचे दबा हुआ था और इतनी मुश्किल का सामना करने के बावजूद सही सलामत खड़े इस मंदिर को लोग आज डिजास्टर प्रूफ मानते हैं। और 2013 के उत्तराखंड फ्लड्स के बाद इस बात को और भी ज़्यादा बढ़ावा मिला। उत्तराखंड में तबाही मचाने वाली ये फ्लड्स मंदिर के मुख्य मंडप के एक पत्थर को भी हिला नहीं पाए। ये इंसिडेंट के बाद आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने इस मंदिर को स्टडी किया और तब सामने आया कि kedarnath का जो मंदिर है ये एक डिजास्टर प्रोन एरिया को ध्यान में रख के बनाया गया है। इस मंदिर के पत्थरों को आपस में जोड़ने के लिए इंटरलॉकिंग टेक्निक्स का इस्तेमाल किया गया है। इस टेक्निक में पत्थरों को आपस में फंसाकर एक मजबूत जोड़ बना दिया जाता है ताकि बड़े से बड़ा एक्सटर्नल फोर्स भी इसे अलग ना कर सके। लेकिन सबसे कमाल की बात यह है कि सोर्सेस के अनुसार इंटरलॉकिंग टेक्निक्स को हिलरी फिशर पेज ने अर्ली 1900 में डिस्कवर किया था, पर हमारे पूर्वजों ने कई सदियों पहले बनाए इस मंदिर के कंस्ट्रक्शंस में इस टेक्निक का इस्तेमाल किया था। तो क्या उनके पास पहले से ही इसका ज्ञान था, इसकी नॉलेज थी? जहां एक तरफ मंदिर का एडवांस आर्किटेक्चर हमें हैरान कर देता है, वहीं दूसरी तरफ इस मंदिर के डिजास्टर प्रूफ होने की वजह एक विशाल और रहस्यमय पत्थर को माना जाता है।
kedarnath की मुश्किल यात्रा तय कर हर साल लाखों की संख्या में यात्री मंदिर के दर्शन करने जाते हैं और सुंदरता और भक्ति का एक यूनिक कॉम्बिनेशन माने जाने वाला बाबा केदारनाथ मंदिर 12 ज्योतिर्लिंग में से सबसे ऊंचाई पर बसा मंदिर माना जाता है। अगर आप 12 ज्योतिर्लिंगों के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो को देख सकते हैं। और आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो don't forget to like and share, और ऐसे ही अनकही, अनसुनी और अनदेखी कहानियों के लिए RAAAZ को सब्सक्राइब कीजिए।